सुगर मॉनिंग आईज तो चलिए स्टाट करते हैं आज के आने के 10 नवंबर के इंपोर्टेंट करेंट अफेर्स को तो इस प्रशन में आपसे पूछ रहे हैं अभी 37th नंबर के जो नेशनल गीम्स हुएं उसमें प्रथम इस्थान पे कौन सा राज्य रहा तो इसका उत्तर होगा महराष्ट्र यहाँ पर हम बात कर रहे हैं नेशनल गीम्स 2023 की जो की इस बार कौन सा संस्करन है कौन सा एडिशन है 37th नंबर का है कहां पे हुआ यह गोवा में हुआ गोवा में पहली बार नेशनल गीम्स का आयोजन हुआ और इस बार इसका मैस्कोट यानि की शुभंकर क्या था मोगा और ये भी याद रखना इसका आदर्श वाक्य क्या है गेट सेट गो और अभी इसका ओफिशल स्पॉंसर कौन बना था पेटीम बना था तो मेडल टेली में अगर बात करते हैं तो पहले स्थान पे महराश्टर है महराश्टर ने कितने मेडल जीते हैं आप देख सकते हो 80 गोल्ड, 69 सिल्वर, 79 ब्रोंच यानि की टोडल 228 मेडल इसने जीते हैं अच्छा देखो यहाँ पे एक प्रश्ण बन सकता है जो राश्टर खेलो में नेशनल गेम्स में टोप पे होता है उसे कौनसी ट्रोफी दी जाती है ये प्रश्ण आ सकता है तो आंसर होगा राजा भालेंदर सिंग ट्रोफी वैसे मैं आपको बता दू महराश्टर या और तीसरे स्थान पे हरियाना है इसके 62 गोल्ड है और ये देखो टॉप थ्री में आपको बता दिये इसके बाद आप अपने अपने राज्जुक के रैंकिंग जरूर ध्यान रख लेना जैसे आप राजास्तान से हैं तो राजास्तान के सिस्थान पर है उत्तर प्रदेश से हैं तो वो किस सिस्थान पर है कितने गोल्ड है और कितने मेडल है बाकी यहां पर दो पॉइंट और याद रखने वाले हैं कि सर्वश्रिष्ट पुरुष एथलीट किसे चुना गया तो तेराक हैं सुइमर हैं श्रीहरी नेटराजन इन्होंने आठ गोल्ड जीते एक सि जीता है और अगर बात करें कि कौन-कौन से नए खेल इस बार इसमें जोड़े गए तो वो भी मैं आपको बता रहा हूं इसक्वे मार्शल आर्ट, रॉल बॉल, सेपकट कराओ, कलारी पैयेट्टू, पैनकेक सिलार्ट और मिनी गॉल्फ पिछला वाला जो एश्यन गेम्स उननिसवा संसकरन था जिसको होस्ट किया था, चाइना ने चाइना के हांग जाओ में हुए थे, उसमें इंडियन टीम को स्पांसर किया था मूल ने और उसके उदगाटन समारों में भारते ध्वजवाहक दो खिलाडी थे, एक हर्मन प्रीट सिंग और एक लवलीना इन्होंने इसमें सिल्वर जीता, हर्मन प्रीट सिंग की बात करेंगे मेंज हौकी टीम के कपतान है, वहीं समापन समारों में ध्वजवाहक, फ्लेग वियरर, P.R. श्रीजेष है,brand सिरिजेश है बाकी मैं आपको यहाँ पे टीम इवेंट जरूर बता हूँगा, कि भारत म कि भारत ने team event में किस किस में gold जीता है तो देखो hockey की बात करते है इसमें men's hockey team इसने gold जीता है जबकि women's hockey team ने bronze जीता बतलब मैं आप जो भी team बता रहा हूँ ना उन्होंने gold जीता है और किसको हराया वो मैंने bracket में आपे नाम लिग दिये हैं जैसे कि men's hockey team ने किसे हरा करके gold जीता तो आंसर होगा जापान को वहीं किर्केट में अगर बात कर रहे हैं तो मेंस और वोमेंस दोनों टीम ने गोल्ड जीता लेकिन मेंस टीम ने हराय था अफगानिस्तान को और वोमेंस टीम ने हराय था श्री लंका को कबड़ी वाला इंपोर्टेंटेस में Mains और Women's दोनों ने जीता है Gold Mains वाली टीम ने इरान को हराया और Women's वाली टीम ने चिनी ताइपे को हराया उपविजेता चिनी ताइपे है और यह पहले बार हुआ Asian Games के इतिहास में जब हमने 100 से ज़्यादा पदक जीते हैं तो यहाँ पे दो तरक के प्रश्न बन सकते हैं कि हमारा सोवा पदक ये किस टीम ने जीता या किस ने जीता तो वुमेंस कबड़ी टीम ने जीता या यू पूथले कि सोवा पदक हमारा कौन सा था गोल्ड, सिल्वर या ब्रोंज तो गोल्ड मेडल था अच्छा कितने पदक है हमारे पास या भारत कौन से स्थान पे रहा मिडल टैली में तो भारत चौते स्थान पे है 28 गोल्ड है 38 सिल्वर है और 41 ब्रोंज है टोटल 107 मिडल है हमारे पास चाइन टॉप पर है फिर जापान साउथ कोरिया और भारत है और मैस्कोट भी याद रखना तीन मैस्कोट है चैन चैन कॉंग कॉंग लियान लियान बाकी थोड़ा इतिहास भी आप ध्यान रखें पेले एशन गेम्स 1951 में हुए थे ये नई दिल्ली में भारत में दो बार हो चुके है 1951-1982 ये प्रशन एक्जाम में आ चुका है लास्ट वाले 2018 वाले इंडोनेशिया में हुए थ का पहला AI समाधान का नाम क्या है तो अंसर होगा क्रशी 24x7 तो अभी क्रशी और किसान कल्यान मंत्राले ने क्रशी समाचार निगराने और विशलेशन के लिए भारत का पहला AI यानि क्या Artificial Intelligence अंचालिच समाधान Solution एक क्रशी 24x7 को लांच किया है और इसे किस ने बनाया है तो क्रशीव किसान कल्यान विभाग और वादवाने इंस्टिट्यूट फॉर AI मुंबई ने इसको डेवलप किया ये क्या काम करेगा तो ये जो Artificial Intelligence है ये Agriculture से समंदित सारी News देने वाला है जैसे इस भूमी के लिए कौनसी फसल उगानी सही है इसमें क्या कमी है इसमें क्या फाइदा है मतलब ये सब कुछ बता देगा क्रॉप से संबंदित और किसानों के लिए ये करशी की मॉनिटरिंग भी कर सकता है तो ये आप ध्यान रखना अब इस प्रश्ट में Artificial Intelligence से संबंदित 2020 में जितने भी प्रश्ट आपने Current Affairs में पढ़ए हैं वो सारी में आपको र लॉंच किया था जिसका नाम इंद्रजाल है और इसके रेंज है 4000 km2 फिर आपने पढ़ा खुफिया जानकर 71 करने के लिए AI या धरित ओरोन विमान को लॉंच किया था किसने इसराइल ने फिर आपने पढ़ा था अभी ऑक्टोबर में ग्लोबल इंडिया AI दोजा टिविस स लॉंच किया था तो मद्यपरदेश ने और मेटा और माइक्रोसोफ ने मिलकर के AI आधरित एक भाशा मोडल लॉंच किया था जिसका नामे लामा 2 और बताओ किस राजे ने AI आधरित न्यूज एंकर लॉंच किया था जिसका नाम लीसा है तो आंसर होगा उडिसा ने और एल तो आंसर होगा ब्रिटेइन अभी हो चुका है यह हमने पढ़ा भी था फिर बताओ स्टैन्फोर्ड यूनिवर्स सिटी ने सरवादिक AI निवेश वाले देशों की सूची जारी की थी जिसमें भारत पाचवे स्थान पर है तो टॉप पे अमेरिका है और किस ने ग्रामिन AI प्लैटफॉर्म टॉप आज को लांच किया था इंफॉसिस ने और इंफॉसिस ने भी दो टैनिस प्लेयर है एक पॉलेंड की है और एक स्पेन की टैनिस प्लेयर है उनको अपना ग्लोबल एमबेजडर बनाये था पॉलेंड की तो इगा स्वेटेक है और राफेल नडाल ये स्पेन के हैं ध्यान रखना अगला है ओपन AI ये अमेरिकी कमपनी है इसने माइक्रोसॉफ्ट के साथ मिलकर चैट जीपीटी लांच किया था यहाँ पे जीपीटी का फुल फॉर्म क्या होगा जेनरेटिव प्री ट्रेंड ट्रांसफॉर्मर और रश्या के सेबर बैंक गीगा चैट लांच किया तो गूगल ने बार्ड लांच किया था और AI अर्टिफिशल इंटिलिजेंस के गौड़ फादर किने का जाता है जेफ्री हिंटन को का जाता है तो यहाँ पे मैंने आपको AI से सम्मंदित 17 प्रश्ण करवाए हैं यह सारे के सारे प्रश्ण आपके 2023 में आपने पड़े हैं करेंट अफेर्स में वो मैंने आपको यहाँ कवर करवा दिये तो इनको आप ध्यान रखेंगे हम बढ़ते आगे फिर बताईए अभी हाली में चल्चा में रहा क्लेयू चेव स्कॉई ज्वाला मुखी यह किस देश में इस्तित है तो आंसर उगर तो रश्या के उत्तरी कामचट का प्रायद्वीप में इस्तित है यह कलेयू चेव स्कॉई ज्वाला मुखी जिसमें अभी विस्वोट हुआ है और 2023 में इसमें तीसरी बार विस्वोट देखने को मिला यह साइबिरिया का सबसे उचा परवत है और यूरेशिया का सबसे उ पूचा सक्रिय ज्वाला मुखी कौन सा है तो माउंट कोटोपेक से एकवेडर में आपको मिलेगा अचा वे कौन सा महाद्वी पर जहां पर एक भी ज्वाला मुखी नहीं है तो अंसर होगा उस्ट्रेलिया अगर पूछा जाए भूमद्देसागर का परकाश स्तंब किसे क कहते हैं स्ट्रामबोली ज्वाला मुखी एक बार पूछा गया था ये किस द्वीब पर है तो ये लिपारी द्वीब पर है कहां पर इटली वे वैसे इटली के कुछ और ज्वाला मुखी है जैसे कि एटना ज्वाला मुखी ये सिसीली द्वीब पर है एक विशुवियस ज् अमेरिका में है हवाई दूइप उसी तरह से क्राकात हुआ, माउंट मेरापी, माउंट सिनाबुंग या माउंट सेमेरू ज्वाला मुखी ये सारे के आपको मिलेंगे सारे के सारे इंडोनेशिया में अच्छा ये प्रशन बड़ा इंपोर्टेंट एक्जाम में पूछा हु प्रत्वी का सुरक्षा वाल किसे कहते हैं, ज्वाला मुखी को कहते हैं, ये ध्यान रखना हैं, तो यहाँ पे टॉप 10 मेनेच ज्वाला मुखी वालकेनों से सम्मंदित आपको इस्टेटिक प्रशन कराए हैं, ये सारे इंपोर्डेंट हैं, इनको आपको ध्यान रखना है हम बढ़ते हैं चलिए फिर बताईए अभी हाली में जारी QS एशिया युनिवर्सिटी रेंकिंग 24 में कौन सा विश्व धले ये टॉप पर है तो आंसर होगा पेकिंग युनिवर्सिटी तो QS मतलब QAQAQILE SIMONS इसने एशिया युनिवर्सिटी रेंकिंग 24 को जारी किया है तो इस लिश्ट में पहले स्थान पर है चाइना का पेकिंग युनिवर्सिटी दूसरे स्थान पर होंग कॉंग युनिवर्सिटी और तीसरे पर है Singapore की National University इस लिश्ट में टोटल 148 भारतिय युनिवर्सिटी भी शामिल है और इन में से Top 100 में बात करेंगे तो मातर 7 भारतिय युनिवर्सिटी है और Top 50 में केवल 2 भारतिय युनिवर्सिटी है IIT Bombay और IIT Dilli या आप नियू पूछो अगर प्रश्ण को गुमा करके कि इस वे स्थान पर है तो IIT Dilli 46 नंबर पर है तो ये क्या है प्रश्ण क्यूएस इस इस युनिवर्सिटी रेंकिंग 24 हमने देख लिया Top पर कौन है Top पर चाइना की Packing University है और भारत में Top पर कौन है IIT Bombay है तो दोनों तरह से मैंने आपको प्रश्ण बता दिया ध्यान में रखना बढ़ते हैं के फर बताईए अभी हाली में Association of Mutual Funds in India के नए CEO कौन बनेंगे तो आंसर होगा वेंकट नागेश्वर चसलानी तो Association of Mutual Funds in India ने वेंकट नागेश्वर चसलानी को अपना नया CEO नियुक्त किया है इससे पहले चसलानी SBI में Deputy Managing Director हुआ करते थे तो यहाँ पर वो किनका इस्थान लेंगे NS वेंकटेश की जगे लेंगे बाकिया भी बांगलादेश के ने प्रेसेडेंट बने थे मोहमद शाहबुद्दीन, फिक्की के ने महासचीव सेक्रेटर जनरल बने शेलेश पाठक और रेलवे सुरक्षा बल रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के ने डारेक्टर जनरल बने थे मनोज यादव इनके नाम भी न्यूज में थे ध्यान में रखना बढ़ते हैं फिर बताईए अभी हाली में भारत की रक्षा परियोजनाओ में सोपरतिशत FDI हासिल करने वाली पहली विदेशी कमपनी कौन सी बन गई है तो अंसर होगा साब अब आप सोच रहे होंगे ये साब किस देश क की कमपनी ये भी तो प्रशना सकता है तो अंसर होगा स्वीडन की कमपनी है जो भारत में डिफेंस परियोजनाओ में सोपरतिशत FDI हासिल करने वाली पहली विदेशी कमपनी बन गई है तो FDI मतलब foreign direct investment मतलब foreign का कोई भी व्यक्ति या कोई भी कमपनी भारत में आकर के invest करत है तो उस investment को foreign direct investment कहा जाता है तो ये जो साब ये जो company है ये कंदे पर रखकर दागे जाने वाले rocket बनाने वाली एक company है और ये हमारे देश में जो अपना manufacturing plant बनाएगी वो ये हधियाना में बना सकती है तो याद रखना भारत की रक्षा परियोजनाओ में सोपरतिशत FDI हास अचा कई बार हमने इससे समंदित प्रशन पढ़ा है हर साल पढ़ते हैं कि भारत में सबसे ज़्यादा FDI ये किस देश से आता है ये हमेशा सेम रहता है अगर आपको पता है तो बताईए हम बढ़ते हैं फिर बताओ अभी हाली में प्रले ballistic missile का सफल परिशन किया गया ये क इस प्रकार के missile है तो ये सते से सते सर्फेस टू सर्फेस missile है तो याद रखना भी उडिसा तट के पास अब्दुल कलान द्वीप से सते से सते पर सर्फेस टू सर्फेस पर मार करने वाली कम दूरी की ballistic missile है ये प्रले जिसका भी सफल परिशन किया इसकी range की बात करोगी तो 300 से लेके 500 km की range है इसको बनाया किसने है DRDO ने बनाया है और ये अपने साथ 500 से लेके 1000 kg तक का payload ले जाने में सक्षम है और इसे चाइना और पाकिस्तान की सीमा के पास में तेनात किया जाएगा इसी के लिए इसको develop किया है नाम है प्रले ballistic missile अच्छा आपको याद होगा इसी अब ये आपको याद होगा पाकिस्तान ने भी कई missile के परिक्षन किये थे जिसमें से एक है अबाबील एक गौरी missile भी है इसे पाकिस्तान की दू तिन missile है मैं आपको बता दूँ जो आपने news में सुनी होगी अबाबील हो गया गौरी हो गया गजनवी हो गया और एक शाहीन missile ये सारी पाकिस्तान की है अगर आप से पूचे खेबर missile या फतह missile ये किस देश की है तो ये इरान की है और इरान की एक नूर भी है जब कि नूरी किसकी है साउथ कूरिया की है अच्छा हमारे पास एक सूपर सोनिक कुरूज missile भी आ उसका नाम है भ्रमोς DRDO की देखो बात करते हैं तो Defense Research and Development Organization 1958 में स्थापना होती है, Headquarter नई दिली में है और अध्यक्ष है, समीर भी कामत, अच्छा इसरो के अध्यक्ष का क्या नाम है? S. Somanath है, अभी इनकी एक autobiography आप लोगों ने पढ़ी होगी, उस autobiography का नाम बताईए, जो की मलियालम भाशा में लिखी हुई है, हम बढ़ते आगे, फिर बदाईए, अभी हाली में मैग लेनिंग ने किस खेल से सन्यास ले लिया? तो ये तो बड़ा सिंपल सा प्रशन पूछ लिया मैंने, आप सबने इनका नाम सुना होगा, ये किर्केटर है, प्रशन ये होना चाहिए था, कि इन्हों के महिला किर्केट टीम के कप्तान है, उन्होंने अपने 13 साल के करियर में 7 विश्व किताब जीते हैं, अभी लास्ट जो कमन्वेल्थ गेम्स 2020 हुआ था, उसमें भी आपको बताए किर्केट को शामिल किया गया था, तो औस्ट्रेले विजिता रहा था, अच्छा मैग लेन थी, हर्मन प्रीत को और थी, और उप विजिता कौन था, यानि कि मुंबई इंडियन्स ने किसे रहा था, दिल्ली कैपिटल्स को, तो उसकी कप्तान थी, यह मैग लेनिंग, वहाँ पे आपने इनके बारे में सुना होगा, और वहाँ पे परपल कैप, यह मिला था, हेले मै कानूनी सेवा दिवस, नेशनल लीगल सर्विस दे ये कब मनाया गया, तो आंसर होगा 9 नवंबर को, तो सभी नागरिकों के लिए उचित और निश्पक्ष न्याय प्रक्रिया सो निश्चित करने के लिए जागरुकता फिलाने के उद्देश से हर साल 9 नवंबर को नेशन अधिकारों से आउगत कराने के लिए इस दिन को शुरू किया गया मनाना, वैसे मैं आपको बता दू इस बार 9 नवंबर को हमने वर्ल्ड यूजबिलिटी डे विश्व उपयोगीता दिवस भी मनाया, जो नवंबर के दूसरे गुरुवार को मनाया जाता है, और थीम क्या है इसकी सहयूग और सहयूग यानि की कॉलिबोरेशन एंड कोपरेशन, अब आप कहोगे कि नवंबर में कौन-कौन से दिन मनाये हमने, तो एक नवंबर को वर्ल्ड वेगन डे, शाकाहरी दिवस, तीन नवंबर को वर्ल्ड बायोस्वेर रिजर्व डे, पांच नवंबर क किर्केट बोर्ड का अध्यक्ष किसे न्यूक्त किया गया तो अंसर होगा डाइना प्यूक टापू को, तो अभी न्यूजिलेंड किर्केट ने डाइना प्यूक टापू को बोर्ड का अध्यक्ष चुना है, तो डाइना ये न्यूजिलेंड के पूर राष्टर पती और ब बैंक की पहली महिला गवर्णर बनी थी कौन मिशेल बुलाग अभी विश्वी मौसम विज्ञान संगठन वर्ल्ड मेटेरोलोजिकल और्गेनाइजेशन की पहली महिला सेकरेटरी जनरल महा सचीव बनी थी सेलिस्ते साउलो और युनाटेड नेशन जनरल इसेमली के 78 वे 70 के देख्ष बनाए गए थे डैनिस फ्रांसेस किस देश के हैं ये तरेनिदाद और टोबे को मैंने हमेशा ये प्रशन आपको बताया है जब इनका नाम बताया और ये प्रशन भी एक्जाम में पूछा गया था कि ये किस देश के हैं तरेनिदाद और टोबे को तो गाईज य पूरे वीडियो में मैंने आपको कहीं पर भी डिस्टब नहीं किया, कहीं पर भी किसी चीज का प्रचार नहीं किया, लाइक, सब्सक्राइब, कुछ भी नहीं बोला, अब लास्ट में जाकर के बोल रहा हूँ, तो ये बात अगर आपको अच्छे लगी है, तो लाइक जरूर करना, चलो अभी कल के करेंट अफेर्स का भी मैं आपको क्विक रिविजन करवा दू, फर सेशन एंड करते हैं, तो पहला प्रशन पूछा तक इसने सेयद मुस्ताकली ट्रॉफी दोजा, तेविस का घिताब जीता पंजाब ने, फिर पूछा विश्वर रेडियोग्राफ दूसरे वर्ल्ड लोकल प्रोडक्शन फॉर्म का एउजन ये हुआ कहां पे नीधरलेंड में, और जातिकत आर्थिक सर्वेक्षन जारी करने वाला देश का पहला राज्य बना बिहार, अभी सात्वा गंगा उत्सव का एउजन ये कहां पे किया गया तो अंसरू का नई द चलो अभी कल का हमवर्क प्रशन देखते और सेशन एंड करते हैं, तो कल के वीडियो में आपसे बुच आता भारत और किस देश के बीच हरी महु शक्ती दोजा तेवी सब्यास का एउजन किया गया, तो अंसर होगा मलेशिया, भारत और मलेशिया के बीच में हुआ ये, आ सभी ने प्रशन का बिल्कुल से उतर दिया, ये राज का आपका हमवर्क प्रशन है